इन दिनों लोगों की जुबान पर कोई बात है तो वो है कोरोना हर कोई कोरोना की बात कर रहा है हर कोई इसे अपने तरीके से पेश कर रहा है सोशल मीडिया पर भी इसको लेकर तमाम तरह की बातें चल रही है कई ऐसी तस्वीरें हैं जिहें सोशल मीडिया पर शेयर कर तमाम तरह की बातें की जा रही है एक तस्वीर है जिसमें एक शक्स को रोते हुए दिखाए जा रहा है और लोग इसे इटली का पीम बताते हुए कह रहे हैं कि इटली की हालत को देखते हुए वहां कि प्राइम मिनिस्चर रो रही है वहीं इन दिनों सोशल मीडिया पर एक और तस्वीर दिखाई दे रही है जिसे लोग अलग-अलग तरीके से पेश कर रही है इस तस्वीर में मास्क पहने हुए कपल है जो एक दूसरे को प्याच से निहार रहा है इस तस्वीर को लेकर सोशल मीडिया पर ये बाते कही जा रही है कि ये कपल डॉक्टर दमपत्ती है और इटली के है और पीड़ित 134 मरीजों का इलाज करने के बात इन दोनों की भी कोरोना से मौध हो गए लोग इसे अपने सोशल मीडिया अकाउंट से शेयर कर रहे हैं एक न्यूस पेपर की कटिंग भी सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही है जिसमें ये कहा जा रहा है कि ये डॉक्टर दमपत्ती है लेकिन हम आपको बताते हैं इन तस्वीरों से जुड़ी सच्चाई के बारे में ये जो कपल की तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है वो तस्वीर बसिलोना एरपोर्ट की है इस तस्वीर को बारह मार्च के दिन एक फोटोग्राफर जिनका नाम एमिलियो मोरेनाती है इन्होंने अपने इस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किया है जिस समय एमिलियो ने ये फोटो शेयर की थी उस समय हालात ये थे कि अमेरिका के राष्टपदी डोनाल्ड ट्रम्प ने यूरोपिय देशों से नागरिकों के आने पर प्रतिबंध लगा दिया था और ये तस्वीर उसी वक्त बर्सिलोना एरपोर्ट पर खीची गई थी हम ये नहीं कह रहे हैं ये कहना खुद एमिलियो मोरेनाती का है कि ये तस्वीर उन्होंने बर्सिलोना एरपोर्ट पर खीची थी हम आपको उनका ट्विटर पर किया हुआ ट्वीट बताते हैं पर डॉक्टर दंपती के नाम से चलाई जा रही इमेज पूरी तरह से फेक है तो हमारी आपसे रिक्विस्ट है कि देश इस समय एक गंभीर संकट से गुजर रहा है कई ऐसे लोग हैं जो इस मुसीबत के वक्त में भी सिर्फ अपने मनुरंजन के लिए इस तरह की फेक चीज से घबराने की जगब आपका एक कर्तव है कि आप ये कंफर्म करें कि चीजे सही है या नहीं सही हो तब ही इन चीजों को आगे बढ़ाएं सोशल मीडिया पर और भी कई तस्वीरे वाइरल हो रही है जिनके सही जानकारी हम जल्द ही आप तक पहुचाएंगे तब तक घर म